चोड़ना और चोड़ने के लिए सिर नहीं हिलाना पड़ता कुछ छोड़ते हैं न सिर हिलाने के दुर उतने खाले देखो यही कपाल बात इससे अब देखो पहले तुमने यहां के अक्सिसाइज बताई स्टमेग इंटरस टाइम अब छोटी आंथ में दिक्कत है तो क्या होगा गैस बनेगी हजम नहीं होगा भोजन ठीक से छोटी आंथ में दिक्कत है तो आपको कौश्टिपेशन होगा बढ़ी आथ में दिक्कत है तो फिर आओ बनने लगेगी कपाल बाती के करने से छोटी बढ़ी आथ दो नुठीक हो जाती इंटरस टाइन करो करो कभी भी अपेंटिक्स के प्रॉबलम नहीं होगी कब जनी गैस नहीं एसीडिटी नहीं जदातर लोगों को एसीडिटी बनती है जदातर लोगों को गैस होती है कपाल बाती प्राणायम से गैस और ऐसीडिटी खतम प्रणायम क्या करता है आपकी दिनचरिया में को ठीक कर देता है आपकी जीवनचरिया को ठीक कर देता है आपके डैजिस्टिन को ठीक कर देता है अर आदमी यही तो चाता है न भोजन किसम अची भूख लगे, खाकर की हजम हो जाए और दूसरी दिन टॉलेट में जाएं तो वह वक्त न लगे लेकिन मुल्टा ही हो रहा है, पहले खाने में दिक्कत, खालिया तो पचाने में दिक्कत और थोड़ा भोट पच भी गया तो दूसरी दिन निकालने में दिक्कत, खींचातानी चलती रहती है मन कभी प्रणायम कर ले, बोले सामजी वक्त नहीं मिलता मन कँ टॉलेट में कितनी दिर लगाते हैं, बोले बस आदा घंटा मन का और ज़्यादा देर ठरने की इच्छा है क्या और देखो, कपाल भाती करो, तो टॉलेट में जोर नहीं लगाना पड़ाएगा बहुत से लोग, मिरी बात को ध्यान से सुनना बहुत से लोग टॉलेट में, शोचालाय में, जोर आजमाइस करते हैं जोर लगाते हैं, उससे क्या होता है, पुर्षों को धातुरोग होता है, शुक्रक्षय होता है और माताओं बहनों का योट्रस बाहर निकलने लगता है याद रखना, लेट्रिन में जोर नहीं लगाना चाहिए तो क्या करें, पहले कपाल भाती में जोर लगाएं, लेट्रिन में जोर लगाने की जुरूती नहीं पड़ेगी ये जोर आजमाइस करने श्या ताकत बढ़ती है अब पूर्धुरेता होते हैं, शुक्रक्षय रुकता है, धातुरोग रूप मिटते हैं इतना दबरदस्त प्रणायम, छोटी सी बात है, प्रणायम की विदी वी विधा दी, इसके लाब भी बता रहागा इंटरनेल एक्सेसाइज, देखो भाई, रुक जाओ एक बार, देखो इससे क्या होता है लंग की भी एक्सेसाइज होती है गले की भी एक्सेसाइज होती है थायराइड की भी गले की और ही जादा एक्सेसाइज करनी हो न यह इंटर्नल एक्सेसाइज मेरी बात को ध्यान से सुनना इंटर्नल एक्सेसाइज जिससे की हमारी जो अंतस्रावी ग्रंथिया है उनसे होने वाले हार्मोंस का सिक्रिशन ठीक हो जाए और यदि हार्मोंस का सिक्रिशन ठीक है तो कोई विमारी हो इनी सकती आपको थारेड से T3, T4, T4, TSS का सिक्रिशन नॉर्मल है तो कैसे हो गया अबनॉर्मल थारेड वो जब ठीक हो गया तो क्यों खाएगा मेरे भाई गोली यह बोला है पो आई पर धरड होगा तो जंदगी पर गोली खानी पड़ेगी मैंने का नई तो कपाल भातिकार और रुज्जाए कर ले देखो यह कैसे होता है यह इंटरनल एक्सिसाइज दे रहा था मैं अभी आपको दो तीन तरह से मैं प्रणायम के लाब बताने की कुशिश करता हूँ फिजिकल लेवल पर मेंटर लेवल पर स्पिश्चल लेवल पर प्रणायम के अलग लग लाब है वो आपको आज भी बताएंगे आगे आने वाले दिनों में भी इनकी सूक शम्ता समझाएंगे गले की दिक्कत है गले के एक तुझ माले बता है वोकल कोड की प्रbility में की प्रोपललम प्रלस के घर में वही dir पर थाराड के प्रोबलम वह इस प्रोबलम अंदर छिदर उदाते हैं गले में लेकिन एक और प्रोबलम है रात को खराटे मारते हैं बहुत से इतनी जोर-जोर से मारते हैं कुछ तो ऐसे मिले हैं मुझे बोले इस्वाम जी बढोस के घर में भी सोनाओ देता है इतनी ज़ूर से तो क्या करे hazard काkä Š? क्या है? उज्जाही प्रणान 3-11 बार करेंगे लो थारेड के problem क्यों? कपाल भाती उज्जाही थारेड के problem रहेए नहीं स्नोरिंग की प्रोब्लम ये खर्राठी की प्रोब्लम रहेगी नहीं क्या करना भरने के बाद राइट नॉस्टर को बंद कर लेख से लेख से बाहर जोड़ दे रहा शास को अंदर भरेंगे उज्जाई प्राणा में अंदर भरने के बाद जो पूर्ण स्वस्था हो थोड़ा रोक सकते हैं जिनको हाट आई वीपी की प्रोब्लम बिना ही रोके राइट को बंद करके लेट से बाहर छोड़ देना करना कैसे है गले को टाइट करना शिकोड़ना आकुंचन करना और अंदर भरना स्वास थोड़ी दिर रोकने के बाद राइट नौश्टर को बंद करके लेट से बाहर छोड़ देना यह उजजाई गले के लिए थाराड के लिए स्टनोरिंग के लिए बात अच्छा सहयोगी प्रणायम कपालभाती का पैसे कपालभाती से भी थाराड मैक्सिमम लोगों का ठीक हो जाता नहों तो इसको भी कर सकते यह साथ में और कभी कभी कर लिया जारुदिन को थाराड की प्रोब्में रोज भी करने तो क्या पती है उज्जाई में अंदर भरना फिर बाहिये प्रणायम अंदर भरना बाहर छोड़के बाहर होल्ड कर देना और तीन बन लगाना देख़ेँ फिर अंदर भर लेना बाहर छोड़के बाहर रोख दिया होल्ड कर दिया बाहर छोड़ते समय पहले जाल अदर बंध खोटाएं फिर उड्यान बंध मूल बंध हटके त्रिबंध के साथ बाहिये प्रणायम त्रिबंध के साथ जालंद बंध ठोड़ी को कंट कूफ में लगा देना उड़्ियान बंध पेट को स्युगोड के पीट से लगा देना मूल बंधना भी से निचले भाव को पर खीच के रखना जिसी ये ना हो बाहिये प्रणायम तो क्या करें अगनी सार सास को बाहर छोड़के बाहर होल्ड कर दे पीट को अंदर खीच ये उधीला छोड़े देखो ऐसे अग जिसका पेट ऐसे हिल रहेगा उसका पेट में कोई विमारी रहेगा पेट ही नहीं रहेगा फैट ही नहीं रहेगा ये मूटा मूटा पेट छुटा छुटा हो जाएगा देखो भस्तरी का कपाल भाती बाहिये फिर अनुलों मिलों करते हैं अनुरूम्म्मी भी देखो यहा छाते में स्वास बते कैसे दर देखो सामने भाई से लिया दाएं को बंदद की आंग उठे से देखो ऐसे दाएं रो नाक आइसे के पूरा भरनाई के बाद दाएं से और चोड़ देना दीरे दाएं से लेना बाएं से बाइन से लेना दायासी बाइन से बाइन चुड़ देना करो सबी चाती में बरना डायाफाम पूरा फेफण यहां तक भरेगा स्वास इस भाग में स्वास भरेगा पूरा यह जो यहां तक यहां तक भरेगा पूरा स्वास समरिचाती तन जाती है जब स्वास बीतर घार बढ़ते धें इतना ऐसे बहर और रशे directly करो करो अभी करो करो सभी करो रुको मत लगाता है करो जड़ा एक से दो मिनट तो करना ही चाहिए आपको अब बीच में रुक जाते सेज करो नए एक दम सेज देखो हाथ हैसे रहेगा एक दम सामान्य वस्ता हाट आई बीपी की प्रब्लम दो धीरे कर लेकिन करना जरूर एबीपी निउज आपको रखे आगे